सागर भाई कोई ऐसा मोबाईल बन सकता है क्या जो कभी हैंग ना हो मतलब हैंग ना हो कभी वो तो यह हैंग वाला जो फंक्शन है ना जो हैंग वाला फंक्शन तो नहीं है हैंग वाली जो कमी है इसके बारे मैं बात करने वाला हूँ आज कोई भी मोबाईल फॉन हैंग क्यो जब आप उस capability या उसकी जो capacity उस उपर कोई application देते हैं उसे काम कराते हैं जैसे कोई 2GHz का processor है और आप उसमें काम बहुत जादा करा रहे हैं बहुत नॉर्मल सा 2GB RAM है 2GHz का या 1GHz का processor है बहुत ही basic phone है बहुत ही basic budget phone है उसमें आप बड़ी बड़ी application डाल रहे हो जैसे 1GB का game डाल रहे हो और बहुत high-end video editing की app डाल रहे हो तो no doubt वो hang होगा और वक्त के साथ आपका phone ECVA भी hang होता है कि आप उसे या तो बहुत जादा भर देते हो या तो उसमें ऐसी application चलाते हो जिसके लिए आपका phone बना ही नहीं है अब ऐसा phone जो आपका वक्त से बहुत पीछे है आने का phone है उसकी specs तभी किये और आप आज का Facebook Messenger जिसकी demand बहुत जादा है उसको लिए कम से कम 2 GHz से उपर का 3 GHz, 4 GHz के processor चाहिए होते है RAM चार्जी भी चाहिए होता है कम से कम तो updated applications को outdated hardware में चलाओगे तो वो hang होगा ही अपने phone को ज़रूरत से ज़्यादा भरोगे तो वो hang होगा ही हाँ एक चीज़ हो सकती है कि आपके पास जो आपका phone का specs है मैं specs की बात कर रहा हूं launch date की नहीं कभी कभी ऐसा होता है कि पुराने specs वाले या 1 GB RAM वाले phone या पुराने processor वाले phone कुछ खराब company आज के दौर में भी launch कर देती है लेकिन वो है उस जमाने के उस generation के तो उ hardware भी उसी जमाने का है perfectly चलेगा लेकिन आज की जो application है वह आप पुराने device में चलाओगे उसे भरके रखोगे पूरे device को भरके रखा है अपने उसमें कोई space नहीं है तो आपका device हैंग करेगा तो ऐसा कोई device नहीं है जो हैंग नहीं करेगा यह totally depend करता है कि आप उसके hardware का कैस इस्तिमाल करते हो किस तरीके की application उसमें आप चलाते हो इसमें device की कोई भी गलती नहीं है ठीक है एक छोटी सी motorcycle पे आप 8,9,10,12,20 लोग,20 लोग बठा के नहीं चला सकते हैं उसके लिए आपको car खरीदने पड़े हैं ऐसे ही अगर high-end application चलाने हैं तो उसके लिए आपको better performance वाला, better hardware वाला, better CPU वाला phone नई generation का खरीदना पड़ेगा तब ही आप उसे चला पएगे और आपका phone कभी hang नहीं होगा, कभी hang नहीं होगा, अगर आपके processor आज का है और application भी आज की है, यह combination है तो आपको phone कभी hang नहीं होगा, तो क्या ऐसा phone बन सकता है जो कभी hang नहों, सार light application, TikTok light, यह ऐसे phone के लिए बनी होती है, जो पुराने generation के होते हैं, या तो उनकी जो specs होते हैं, जो processor होते हैं, वो इतने powerful नहीं होते हैं, PUBG light जो game है, वो क्यों बना है, वो ऐसे devices के लिए बना है, जिनकी specs कम है, जिनका processor weak है, समझ रहे हैं आप मेरी बात, उसका processor weak है, तो PUBG light कम resources के दाद, कम size के साथ, और वो resources hungry नहीं है इतना, इसलिए वो उन छोटे devices में, सस्ती devices में, या outdated devices में चल पाते हैं, आज की generation 1 GHz processor की नहीं है, mobile phone के लिए देखा जाए तो, आज कल 4 GHz के processor आ रहे हैं, RAM भी बहुत जादा आ रहे है, 88 GB RAM आ रहे हैं, storage 128 GB तक आ रहे हैं फोनों म आपको समझना पड़ेगा कि ये चीज़े कैसे काम करती है, अगर आपको ये वीडियो अची लगी तो इसे like करें, पर दोस्तों के साथ share करें, cyber security और ethical hacking में interest है, तो आप description शेक करें, 299 रुपीज के तीन ethical hacking courses है, जो की आसान भाशा में आपको ethical hacking सिखा देंगे, कि आप ये ethical करेंटर चात मनुथित्वर से अगारी पारी कंगी तो अचाम करता इच संगेट वीज़ेगा को अफा बाशेको इनी या